एक जंगल में एक सेर रहता था, वो जंगल का राजा था और बड़ा बलसाली था, सारे जानवार भाई के कारण उसका गुनगन किया करते थे, उसी जंगल में एक बुद्धी मन बंदर रहता था, वो सेर से नहीं डरता था और उसका गुनगन भी नहीं करता था, सेर को ये ब बहुत बुरी लगती थी, एक बार उसने बंदर को बुलाया और कहा, जंगल के सारे जानवार मेरी परशंसा करते हैं, पर अंतु तुम नहीं, ऐसा क्यूं? मैं किस बात पर आपकी परशंसा करो? मैं बल साली हूँ, मैं ताकतवर हूँ, जंगल के सारे जनवर मुझसे डरते है बनराज मैं बल के नहीं बुद्धी की पशंशा मांगता हूँ, इसलिए बल के कारण मैं आपका गुनगन नहीं करूंगा ये बात सेर को बुरी लगी और दोनों में बीबाद हो गया, बीबाद का विशय था बुद्धी बड़ा है या बल, सेर की दृष्टी में बल बड़ा था, किन्तु बंदर की दृष्टी में बुद्धी बड़ा था, दोनों ने अपने अपने तर्क पर अड़ गये, और अप बुद्धी से संसर का हर कर्यक किया जाता है, चाहे वो कितना ही कठिन कर्यक यू नहों, बुद्धी से हर समय का निधन संभव है, चाहे वो कितनी ही कठिन क्यू नहों, मैं बुद्धिवान हूँ, हाओर अपनी बुद्धी का प्रयोग करके, किसी भी मसीवत से आसानी से निक बंदर का बात सुनकर सेर भड़क गया और बोला गर बंदर तू पल और भुत्ती की तुलना कर सकता है भुत्ती सेष्ट है बल के आगे बल के आगे किसी का जोर नहीं चलता मैं बलवान हूँ हौद्तरी भुत्ती मेरे बल के सामने कुछ भी नहीं मैं चाहू तो अपने बल का इसी वक्त प्रयोग करके तुझे मार सकता हूँ बंदर कुछ देर सांत रहा और बोला मुहराज मैं अभी तो जा रहा हूँ किन्तु मेरा यही मानना है कि बुर्दी बल से सिर्ष्ट है एक दिन मैं आपको ये साबित करके रहूंगा मैं अपनी बुर्दी से बल को जरूर हराऊंगा सेर ने कहा मैं उस दिन की पतिकसा करूंगा जब तुम ऐसा कर दिखाओगे उस दिन मैं अबस से तुम्हारे इस बात को सिकर करूंगा कि बुर्दी बल से शिर्ष्ट है किन्तु तब तक कते ही नहीं उस दिन के बाद से कई और दिन बीद गए सेर और बंदर की आमना सामना नहीं हुआ एक दिन सेर जंगल में सिकर कर अपनी गुफा की और लोट रहा था अचानक वो फिसली और एक गड़े में जागी रहा उसके पैर में चोट लग गई किसी तरह वो गड़े से बाहर निकल जलते ही देखा एक सिकारी उसके सामने बंदुकताने खड़े है और घहायल था सेर ऐसी अवस्ता में वो सिकारी का सामना करने में अशमर्थ था तभी अचानक कहीं से सिकारी पर पत्थर के बारिस होने लगे सिकारी हडवडा गया इसके पहले कि वो कुछ समझ पाता एक प से तिलमिला उठा और अपना प्रान मचाने के लिए वहां से भाग गया सेर भी हैरान था कि सिकारी पर पत्थरों से हमला किसने किया और किसने उसके प्रानों का रक्षा किया वो इधर उदद देखते हुए सोच रहा था उसे सामने ही एक पेर पड़ बैठे बंदर की आव बंदर को देख सेर ने पूछा तुम यहां कैसे महराज कैई दिनों से मेरी उस सिकारी पर नजर थी एक दिन मैंने उसे गड़ा खुदते हुए देखा तो समझ गया था कि वो आपका सिकार करने की फिराक में है इसलिए मैंने थोड़ी बुद्धी लड़ाई और धेर सारे पत्तर इस पेर पर एकत्रित किया ताकि अब सकता पढ़ने पर इनका प्रयोग सिकारी के बिरुद कर सकों बंदन ने सेर की प्रानों की रक्षा की थी सेर ने बंदर को धन्नवात दिया और सेर और बंदर के बीजुई जगडे को भी खतम कर दिया सेर ने कहा बंदर भाई अज तुमने साबीत कर दिया कि बुर्दी बल से सेष्ट होती है मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया मैं समझ गया हूँ कि बल हर समय और हर परिस्थिती में एक सा नहीं रहता लेकिन बुर्दी हर समय और हर परिस्थिती में साथ रहती है बंदर ने उत्तर दिया महराज मुझे पसंदना है कि आप इस बात को समझ गए